हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की रेसिपी में है हमारी Paao Bhaji. Paaobhaji सभी को ही बहुत अच्छी लगती है, तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आपको ये कैसी लगी और वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें। तो सबसे पहले हम ingredients चेक कर लेंगे। यहाँ पे मैंने काफ़ी सारी सब्जियाँ ली हैं, इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। पहले हम कुछ सब्जियों को बॉईल करेंगे, तो चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ पे जो मैंने पहला इंग्रेडिएंट लिया है वो लिया है आलू। मैंने छः सात आलू लिए हैं, इसे अच्छी तरीके से पील ऑफ कर लिया है। फिर मैंने लिया है थ्री हंड्रेड ग्राम्स पम्पकिन, जिसे सीताफल भी कहते हैं, और ये घिया है जो मैंने आधा घिया लिया है, आप मीडियम साइज़ का घिया ले लें। और अब हम ये सारी सब्जियाँ जो देख रहे हैं आप, ये सिर्फ फ्राई करने के लिए, तो इसे अब हम बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप कुकर ले लें, इसमें जो भी बॉईल करने वाली सब्जियाँ हैं इसे ऐड कर लें। सबसे पहले मैं यहाँ आल, सारे आलू डाल लेती हूँ और फिर पंपकिन इसमें डाल लेंगे, फिर बचा हुआ घिया भी डाल लेंगे। सारी सब्जियों को ऐड करने के बाद आप इसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर लें। पानी डालने के बाद हम इसमें दो चम्मच रिफाइंड ऐड करेंगे, फिर आधा चम्मच इसमें नमक ऐड कर लेंगे। आप इसे टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और नमक डालने के बाद अब हम इसमें हल्दी डाल लेंगे, हल्दी भी आधी चम्मच ही डालें और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें ताकि हल्दी और नमक अच्छी तरीके से पानी में मिक्स हो जाए। सारी सब्जियां यहाँ मिक्स हो चुकी हैं। अब इसे लिड आप बंद कर लें कुकर का अच्छी तरीके से और इसे अब हम गैस पे रख देंगे। आप मीडियम फ्लेम पे एक विसल आने तक इसे पकने दें और उसके बाद लो फ्लेम कर दें और दो मिनट तक और पकने दें। साइड ही साइड हमने एक कढ़ाई चढ़ा ली है। अब यहाँ पे हम फ्राइड वेजिटेबल्स डिस्कस कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या लिया है। सबसे पहले हमने तीन प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के, इसे बारीक काट लिया है। तो फ्रेंड्स, प्याज के बाद यहाँ मैंने सौ ग्राम मटर ले लिया है, चार मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और ये पचास ग्राम धनिया लिया है जिसे मैंने अच्छी तरीके से वॉश करके कट कर लिया है। डेढ़ सौ ग्राम पनीर लिया है, इसे भी मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। यहाँ पाँच मैंने हरी मिर्च ली है, इसे आप बीच से काट सकते हैं। और मीडियम साइज़ का कैप्सिकम लिया है, इसे भी मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो आप इस वेजिटेबल्स को घटा बढ़ा सकते हैं, लेकिन इतने वेजिटेबल के लिए इतना ही सफिशिएंट है। अब आप कढ़ाई चेक कर लें, कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है, तो अब हम इसमें रिफाइंड ऑयल ऐड कर लेंगे।
आप four tablespoon refined oil add कर लें। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। आप जीरे को अच्छी तरीके से फ्राई होने दें। इसमें डायरेक्टली सब्ज़ियाँ ना डाल दें। आप देख सकते हैं कि ये प्रॉपरली ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना, हल्का सा सौते करना है और लाइट पिंक कर लेना है। इसे ज़्यादा ना ब्राउन करें, अदरवाइज़ जल जाएगा। साथ ही साथ आप कुकर चेक कर लें, इसमें एक सीटी आ चुकी है और इसे हमने दो मिनट और पकने के लिए छोड़ दिया है। आप देख सकते हैं कि प्याज हमारे फ्राई हो रहे हैं। तो आप सभी देख सकते हैं कि प्याज हमारे लाइट पिंक अच्छी तरीके से हो गए हैं। इससे ज़्यादा अब हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। साथ ही साथ हमने फिर से कुकर चेक कर लिया। दो मिनट हो चुका है तो अब हम इसे बंद कर देंगे और इसी स्टेज पे अब हम टमाटर ऐड कर लेंगे। आप प्याज को और ज़्यादा ब्राउन ना करें और टमाटर को अच्छे से चला लें। तो टमाटर हमारे ऐड होके और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। अब हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। हमने मटर को बॉईल नहीं किया था, इसलिए अब हम टमाटर के डायरेक्टली बाद मटर ही ऐड करेंगे, फिर कैप्सिकम डाल देंगे। आप हरी मिर्च भी अभी ऐड कर लें और इसे अच्छी तरीके से चला लें। और अब हम इसे फ्राई होने के लिए थोड़ी देर छोड़ देंगे। तो सब्ज़ियाँ हमारी अच्छी तरीके से फ्राई होनी स्टार्ट हो गई हैं। इसी स्टेज पे अब हम सारे मसाले ऐड कर लेंगे। आप आधे चम्मच हल्दी ऐड करें, एक चम्मच धनिया और देगी मिर्च ऐड कर लें इसमें, एक अच्छे से एक भर के चम्मच ऐड कर लें देगी मिर्च का। हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्च इसलिए ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम ग्रीन जो हरी मिर्च है वो पाँच ऐड कर चुके हैं। तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो है मसाला वो है Paaobhaji मसाला तो आप दो चम्मच Paaobhaji मसाला ऐड कर लें और इसे अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लें। मसाले ऐड करते हुए हमेशा फ्लेम लो रखें, वरना मसाले सारे जल सकते हैं। और जब सब्ज़ियाँ फ्राई हो रही हों तो फ्लेम आप मीडियम कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप लो पे ही सब्ज़ियाँ फ्राई करें तो अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएंगी। आप अब इस स्टेज पे नमक ऐड कर लें, एक चम्मच नमक डाल दिया है मैंने और इसे फिर से अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी ताकि नमक इवनली स्प्रेड हो जाए। अब क्या करेंगे, हम इसे ढक देंगे और दो मिनट तक इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो दोस्तों दो मिनट हमारे हो चुके हैं, अब हम इसे उठा लेंगे। लिड को ओपन कर लें और देखिए कि कैसे ऑयल बाहर आ चुका है। इसी स्टेज पे हम इसे एक बार क्विक स्टर देंगे क्योंकि ये बिल्कुल ही अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। अगर आपको लगे कि पानी ऐड करना है तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी ऐड किया और इसे अच्छी तरीके से चला लिया।
आप प्लीज़ हमारी वीडियो को एंड तक देखें और प्लीज़ लाइक करें और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें। तो अब लास्ट स्टेज पे हम पनीर ऐड कर लेंगे इसमें। पनीर को भी फिर आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लें ताकि थोड़ा सा पनीर भी फ्राई हो जाए। आप क्या कर सकते हैं कि आप वेजिटेबल सारी ऐड करने के बाद भी पनीर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी स्टेज पे पनीर ऐड कर लूँगी और मैं यहाँ भर भर के दो चम्मच बटर भी ऐड करूँगी। आप चाहें तो ये मसाला बटर में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन आप बाद में बटर ऐड करेंगे तो टेस्ट ज़्यादा आता है। तो आप इसी स्टेज पे बटर भी ऐड कर लें। तो बटर और पनीर को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे हम। और अब हम क्या करेंगे, इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। आप दो मिनट इसे फ्राई होने दें ताकि बटर सारा एब्जॉर्ब हो जाए। अब हम कुकर ओपन कर लेंगे। सीटी हटाएँ और इसे अच्छी तरीके से केयरफुली खोल लें। और देख सकते हैं आप कि सारे वेजिटेबल्स अच्छी तरीके से बॉईल हो चुकी हैं। हमें इसे ग्राइंड करना है, तो आप मिक्सी में तो ना निकालें, आप इसे ऐसे, इसे रही कहते हैं, इसकी हेल्प से इसे मैश कर लें। और अगर आपको लगे कि इसमें पानी ऐड करना चाहिए तो आप इसी स्टेज पे पानी भी ऐड कर सकते हैं हल्का सा। मैंने मैश कर लिया और आप देख सकते हैं कि इसका कंसिस्टेंसी बिल्कुल पेस्ट के फॉर्म में है। बिल्कुल इतना ही मैश कर लें क्योंकि Paaobhaji में मैश्ड वेजिटेबल्स ही अच्छी लगती हैं। तो दो मिनट पूरे हो चुके हैं, इसे ओपन करके देख लेते हैं। आप देखिए कि सारा ऑयल जो है सारा ऊपर ऊज़ आउट हो चुका है। तो इसे एक बार मिक्स कर लें क्योंकि ये फ्राई हो चुका है अच्छी तरीके से। तो अब हम सारे वेजिटेबल्स इसमें डाल देंगे। तो बिल्कुल पूरा अच्छी तरीके से कुकर आप इसमें खाली कर लें, सारी वेजिटेबल्स इसमें डाल दें और हल्के हल्के हाथों से इसको मिक्स करें, ज़्यादा ना करें, अदरवाइज़ पनीर टूट जाएगा और मटर भी एकदम ही मैश हो जाएगा, तो वो फ्लेवर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो आप मैश जो वेजिटेबल है उसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और देख सकते हैं आप कि कितना ही रिच ग्रेवी बना है और इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। लेकिन कंस, आ, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक थी तो मैंने इसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर दिया। और आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। पानी बिल्कुल भी फ्लोट ना करें, आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। फ्लेम आप मीडियम ही रखें और अब हम इसमें एक बॉयल आने देंगे। बॉयल भी इसलिए आएगा क्योंकि हमने इसमें पानी ऐड किया था, अदरवाइज़ ग्रेवी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार थी।
तो बॉयल आ चुका है, आप एक बार इसे कॉन्टिन्यूसली स्टिर कर लें, अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और अब हम इसमें अपना लास्ट इंग्रेडिएंट कस्तूरी मेथी डालेंगे। तो कस्तूरी मेथी यहाँ मैं एक चम्मच के करीब डाल दूँगी और जो हरा कटा हुआ धनिया था वो भी अभी हम आधा डालेंगे, आधा हम गार्निशिंग के लिए रख लेंगे। तो आप धनिया भी इस पर अच्छी तरीके से स्प्रेड कर दें और फिर इसे अब हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो धनिया और कस्तूरी मेथी मिक्स करने के बाद आप गैस बंद कर दें क्योंकि हमारी भाजी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम पाव सेक लेंगे। उसके लिए मैंने एक नॉन स्टिक तवा गैस पे रख लिया है। तवा एकदम गर्म हो चुका है। मैं इसमें बटर डाल दूँगी। आप अच्छे से बटर लगाएँ क्योंकि बटर का ही टेस्ट पाव में आता है तो भाजी वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने हार्वेस्ट का पाव लिया है, आप कोई सा भी पाव ले सकते हैं। उसको हाफ़ कट कर लें और ऐसे बटर के ऊपर रख के जैसे हम ब्रेड सेकते हैं वैसे ही नॉर्मली सेक लें। तो एक तरफ सेक जाने के बाद इसको आप टर्न कर लें, दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सेक लें इसे। तो पाव भी हमारे सिक कर बिल्कुल रेडी होने वाले हैं। मेरे तो मुंह में अभी से ही पानी आ रहा है, तो जल्दी जल्दी अब हम इसे प्लेटिंग कर लेते हैं इसकी। पाव मैंने निकाल के रख लिया, आप केयरफुली निकालें, ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है, अच्छे से निकाल लें इसे। और भाजी भी मैंने एक बोल में निकाल के रख ली है। आप चाहें तो नींबू भी आप इसमें नींबू का जूस स्क्वीज़ करके डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी Paaobhaji बनकर बिल्कुल तैयार है। अब मैं तो इसे जल्दी जल्दी खाने वाली हूँ। आप भी इस रेसिपी को जल्दी से ट्राई करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कैसी लगी। हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।